तो आपको ऐसा लग रहा है कि अब कानूनी लफरा लगने वाला है तो आप समल जाएए और पूरी जानकारी प्राप्त कर लिए सबसे पहले बहुत जरूरी होता है कि जानकारी के अबाब में आप बटकते रहेंगा आपको कुछ भी आइडिया नहीं लगेगा कि आखिर आप को क्या करना है किस से मिलना है क्या आपके अधिकार है तो इसलिए सबसे महत्पूर्ण बात क्या है सबसे महत्पूर्ण जो बात है यह है कि आपको सही जनकारी मिलना चाहिए अब अगर माल लेते हैं यह जमीन है इस जमीन के साथ जो है समस्य आउत्पन क्या क्या हो सकता है कि इसका कोई जाली कागज बना कर जो है कबजा कर लिया यह हो सकता है कि यह इस पर अवैद दखल है यानि अवैद एक तरह से दखल का मतलब यह हो गया कि आपके पास सारा डॉक्मेंट मौजूद है लेकिन फिर भी कोई ऐसा है जो कि दादागिरी करके दबंग परविर्ती क वैक्ती है आपकी जमीन पर कबजा करके बैठा हुआ है और इसके साथ यह जो है सकता है कि जो वैक्ती जमीन एक्तर से उप्योग कर रहा है उसका नाम दर्ज है कहने का मतलब है वो जाली कागज कुछ बनवाया नहीं है बाइडिफॉल्ट उसका नाम दर्ज हो गया है और बहुत सारे कंडिशन वेसे हुए हैं हो सकता है कि वो उसको बेज दे या माल दर्ज हो गया है अब चाहिए क्या बरतमान सिच्वेशन में क्या चाहिए बरतमान सिच्वेशन में उसका सुधार चाहिए तो उसका सुधार कैसे होगा तो जमीन पर माल लेते हैं अगर किसी का कोई भी अगर अबैद कबजा कर लिया है तो सबसे पहला एक अधिकार जो कानून में अधिकार प्राप्त है कानून में ये अधिकार प्राप्त है कि कबजा धारी का क्या राइट है मतलब उसको जो कबजा करने वाला तो कबजा करने वाला तो उसको भी एक अधिकार दे दिया गया है दूसरा कि जमीन मालिक का क्या अधिकार है ठीक है जमीन तो ये साप जाहिर होता है कि वो जमीन का मालिक है लेकिन ये समझना बहर जरूरी है कि क्या उनका अधिकार खत्म हो जाता है अब यहाँ पर बात करेंगे जो है उस condition की जिस condition में जो आपका मामला है या तो वो मामला जो है short term से long term जा सकता है है ना वो दो तरह के मामले ऐसे हो सकते हैं पहला ये जो कबजा विवाद है याना कबजा जो विवाद है आपका विवाद है वो पडिवार के व्यक्ति के साथ है पडिवार का जो है एक तरह से वो व्यक्ति है तो उस case में कहने का मतलब ये क्या होगा कबजा विबात करने वाला जो बैक्ती है वो कोई और नहीं है क्या है पड़िवार का लोग है तो यहन यानि उस केस में क्या होगा आपका मामला थोरा पेचिदा हो सकता है अब आपकी लड़ाई कोई अन बैक्ती के साथ नहीं है पडिवार के लोगों के साथ है, हिस्सेदार के साथ है तो वहाँ पर एक-एक तथ को देखना और उसके बाद जो है उसका फैसला होता है तो उसमें थोरा बिलम हो जाता है कोट का फैसला है, वो भी सिविल मामला है, सिविल मामला में हर तथ को देखा जाएगा तभी तो कोई judgment दिया जाएगा, यानि दोनों पक्ष का सुना जाएगा, एक पक्ष क्या का रहे हैं, दूसरा पक्ष क्या का रहे हैं, दोनों को लगेगा नहीं, अभी इसमें जो एक तरह से तब एक final judgment की ओर बढ़ा जाता है, ऐसे थोड़ी है कि एक दिन, पास दिन, दस दि का समय दिया जा रहा, तो इसलिए time तो मिलना चाहिए, ठीक है, और मिलता भी है, लेकिन दूसरा यहां पर यह ठीक वाला बैक्ती है, यानि इसमें क्या होगा कि कबजा करने वाला जो है, अन्न कोई बैक्ती है, अन्न है, तो वो मतलब अन्न कोई है, जो कि आपके जमीन में हिसेदार है, अन्न है, अन्न वैक्ती के पास क्या होता, उससे लरना असान हो जाता है, उसके पास कोई प्रूप तो है नहीं, मामला कोट में जाएगा, उसको पूछा जाएगा कि आप कागस दिखाओ, कहा है कागस तुमारा, जमीन तो उप्योग कर रहे हो, किस अधार पे कर रहे हो, कोई कागस है, तुमारे पास ठोस सबूत है, नहीं है, आपके पास, उनके पास कोई भी ऐसा ठोस दलील नहीं है, जो कि वो कोट में पेस कर सकता है, ना उसके पास कोई ऐसा दस्ताबेज है, जो वो कोट में पेस कर सकता है, तो जब उसके पास कोई ठोस दलील न ठीक है अब यहाँ पर है कि यह तो हो गया कि यह दो समझ्या उत्पन होता है अब इसके अलावे अगर यहाँ पर इसको समझने का परियास करें तो दो कंडिशन उत्पन हो जाता है ठीक है कबजादारी और जमीन मालिक के बीच में एक यह कंडिशन हो जाता है कि जमीन पर जो कबजा करने वाला वैक्ति है यानि 12 साल से अधिक समय से उस वैक्ति का कबजा है एक ये कंडिशन बनता है कि जो उस जमीन पर उपयोग कर रहा है कबजा धारी जो है आज से नहीं है 12 साल से अधिक समय से उस जमीन पर कबजा करके बैटा हुआ है ठीक है तो ये एक कंडिशन पहला condition बनता है दूसरा की हाल में जो है एक तरह से हाल में ही कबजा कर लिया ही जो है कबजा कर लिया दोनों में अधिकार अलग-अलग है देखें 12 साल से अगर अधिक सब्सक्राइब कोई भी जमीन का उपयोग कर रहा है कोई भी बैक्ति तो उस कबजा धारी को एक राइट का एक 12 साल का जो टाइम पिरियेड होता है यानि पहला साल से लेकर 12 साल तक यह समझ सकते हैं तो इतना दिन तक वह बैक्ति जो है यानि संपत्ति का मालिक जो है वह आपको किसी भी परकार का कोई भी कानूनी परकिरिया या किसी परकार का कोई भी सिकायत आपके उपर दर् करने का परती कूल कवजा कहता है दावा कोट में संपत्ती के मालिक जो जमीन के मालिक है उसी पर कर सकता है कि नहीं हम इसमें लंबे समय सो उप्योग कर रहा है तो यह कवजा धारी को राइट है लेकिन बहुत सारे फैसले देखे गए बहुत सारे फैसले को देखने के बाद यह बात अस्पस्ट हो गया कि यानि जो एक तरह से जमीन पर जो है कबजा करने वाला जो बैक्ती है उसको उतना अधिकार नहीं प्राप्त है कानून में, कानून जो हमारे देश का जो कानून है उसमें उसको उतना अधिकार प्राप्त नहीं है, कबजा करने वाले बैक्ती को वो अपना मालिक अनहाग का दवा पेश कर सकता है, लेकिन क्या जो अधिकांस जज्जमेंट है, वो संपत्ती के है, इसलिए जिसकी टाइटिल है, उसी की प्रूपर्टी होने वाली है, अगर कोई ये मन में संकोच बना बैठे हैं, कि जमीन पर कब्जा है, और हम संपत्ती के मालिक बन जाएंगे, तो ये होता ही नहीं है, ठीक है, ये आप समझ लें, और बहुत बार सुप्रिम कोट के जज्जमेंट में भी कहा गया है, कि सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए, यानि इस तरह के जो मामले हैं, इस से और बिबाद बर रहें, तो इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए, तो इसलिए आगे भविस्ट में जो भी हो, सुधार हो, कानून नए नए आए, बहुत सारे जो है, हर तच को देखने के बाद, जो है एक तरह से उस पर सुधार भी किया जाता है, और रही बात ऐसे, इस तरह कबजा का फाइदा, जो है, वो सरकार भी उठाती है, नीजी वेक्ती के जमीन का, तो ये भी है, कहीं न कहीं, और साथ में, अगर देखा जाए सबसे पहले, मतलब अगर कोई बहुत सारे इसे फैसले हैं, जो की कबजा धाड़ी के पक्ष में गया हैं, बहुत सारे इसे ट्रस्ट के फैसले हैं, जहां पर जो है तरह से जमीन को दान किया गया, बाद में उस पर जो है कबजा कारने का और अप्रगा दिया गया, मतलब जो उसके उतरादिकारी होंगे, जो उसके बंसा जोग हैं, लेकिन फिर भी जो ट्रस्ट है, उसी के पक्ष में सुपरिम कोट का भी फैसला है, तो उस तरह के फैसले को भी आपको बताएंगे, ताकि आपको भी समझ मैं कि आखिर क्या हुआ था कोट में, और क्या-क्या प्रक्रिया किया गया, परतमान में उनका काम यह नहीं है कि कागज को सुधार करना बात को समझने का परियाशकर है, बरतमान में जिसके पास संपत्ति का टाइटल रहेगा, परतमान उसी का साथ देगी, यानि आप कितना भी चिला-चिला के कहेंगे, कि ये मेरी जमीन है हम भी मानते हैं कि आपकी जमीन है लेकिन किसी कारण बस अगर कोई आपके जमीन का कागजात त्यार कर लिया है या उसके नाम से हो गया है या उसका फरजी कागजात है जो भी है आप बरतमान में अगर जिसके नाम से संपत्ति का टैटल रहेगा संपत्ति का मालिक वही कहलाएगा यानि कोई अगर आके ये दावा पेस कर देगा कि हम जो है संपत्ति के मालिक हैं और उसके पास कोई प्रूफ नहीं है तो परसासन भी उसका साथ ठीक है आप मालिक होंगे लेकिन आपको अब ये सावित करना परेगा आपको उसके लिए कोड जाना प आपस पा सकते हैं तो ये पूरा परकिरिया होता है अगर आपकी प्रोपर्टी का भी कोई इस गलत तरीके से अगर आवर दखल कर लिया है तो आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगाओगा वीडियो को लाइक जरू कर दें चैनल को पहली बार देख रहें सब्सक्राइब क करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबालें